कहते हैं जब वक्त बुरा होता है तो लोग राजा को भी रंक मानने लगते हैं और कुछ ऐसा ही मुंबई इंडियंस के साथ हुआ इस सीजन। लेकिन मुकाबला तो table toppers versus five time champion IPL की यानी कि टॉपर एमआई के साथ है और टेबल टॉपर है कोलकाता नाइट राइडर्स। लेकिन मुकाबले में कौन टॉप करेगा ये जानते हैं ESPNcricinfo time out Hindi में हमारे एक्सपर्ट दीप दासगुप्ता से।
Thank you so much.
सबसे पहला सवाल मैं आपसे ये पूछूँगी दीप कि यहाँ पर अब जब हम बात कर रहे हैं मुंबई की तो फार अवे जब जब भी वो होम ग्राउंड से बाहर खेलते हैं तो अभी तक 2023 की बात हो या फिर इस सीजन की बात हो, कुल मिलाकर तेरह मैच हुए हैं जिसमें से चार ही वो जीत पाए हैं।
हम्म हम्म हम्म। देखिए, पिछले दो साल में मुंबई इंडियंस वैसे ही कम जीती है, तो मेरे ख्याल से अगर आप देखेंगे होम और अवे मिला के तो ज़्यादा अंतर नहीं है।
हम्म। हम्म।
ऑब्वियसली ये ऐसा है कि पिछले दो तीन साल से अगर आप देखें जब से ये बड़ा ऑक्शन हुआ है तो कहीं ना कहीं वो ऑक्शन का जो परफॉर्मेंस था उसका फ़र्क पड़ा है पिछले दो तीन सालों में, जिस तरीके से टीम बनाई गई है।
हम्म। हम्म।
चलो काफ़ी सारे यंगस्टर्स आए थे, फिर एक तरफ चल रही थी टीम बट अब दूसरी तरफ चलने लगी है, तो मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं अ, उसका फ़र्क होम हो या अवे हो उसमें पड़ा है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल पड़ा है। और अगर हम कोलकाता की बात करें तो कोलकाता में मुंबई जो है वो सात बार जीती और तो ये कुल मिला के दस मुकाबले हुए थे, तो यहाँ पर तो रिकॉर्ड अच्छा है। तो आपको लगता है एमआई यहाँ पर अच्छा खेल पाएगी?
हम्म। जब कोलकाता मुंबई आई थी तब रिकॉर्ड था दस में से सिर्फ एक जीत, और आखिरी जीत जो था वो 2012, तो वो बदल पाई के के आर मुंबई में।
ए हम्म।
देख के लग रहा है शायद ये रिकॉर्ड भी बदल पाएगी कोलकाता।
अच्छा। दीप, अगर हम बात करें rohit sharma की तो उन्होंने काफ़ी अच्छा खेला था सीएसके के खिलाफ, 105 रन उन्होंने बनाए थे, लेकिन उसके बाद स्कोर्स काफ़ी लो उन्होंने बनाए हैं।
हम्म। हम्म। जी।
आपको लगता है अभी जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी आ रहा है तो यहाँ पर अगर हम ये बात करें कि रोहित को कैसे खेलना चाहिए तो शायद थोड़ा ठहर के खेले, जैसे जॉस बटलर ने इनिंग्स दिखाई थी अपनी।
हम्म। हम्म। अ, देखिए अगर रोहित की बात करें तो पिछले एक दो साल से उस वैसे ही खेलने लगे हैं, उनका थोड़ा माइंडसेट ही वैसा हो गया, खेलने का तरीका वाइट बॉल cricket में वैसा हो गया।
हम्म।
आह, क्या वो करेंगे? मुझे लगता नहीं। क्या वो करना चाहिए? मुझे नहीं लगता वो करना भी चाहिए, क्योंकि अ, बहुत मुश्किल से आप, आप अपना जो बेसिक माइंडसेट है वो आप बदलते हैं, क्योंकि इतने साल से वो वैसे ही करते हुए हैं। अगर आप जो कह रहे हैं कि वो पहले भी वैसे ही करते थे कि थोड़ा वक्त लेते थे फिर अपना रन रेट बढ़ाते थे, तभी अब जब आप देखेंगे पीछे घूम के तो जो बड़े-बड़े रन बनाए कुछ वैसे ही बनाए।
यस। हम्म। हम्म। हम्म।
तो well that's, that's a fair point, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अभी वो चेंज करेंगे अपना माइंडसेट।
हम्म।
अ, मुझे लगता है कि वो करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि वो बहुत मुश्किल से वो माइंडसेट अब बैठा है, सिर्फ उनमें नहीं नेक्स्ट जनरेशन के बल्लेबाजों में ही बैठा है।
हम्म।
तो I would like him to continue with that. और देखिए सक्सेस दूर नहीं है, क्योंकि अच्छे बस ठीक ठाक बैटिंग कर रहे हैं, फॉर्म में, रन में नहीं है बेशक, लेकिन फॉर्म में है।
हम्म।
तो वही है कि शॉट सिलेक्शन थोड़ा ध्यान से करें और जिस मोमेंटम से खेल रहे हैं, जिस टेम्पो से खेल रहे हैं, वैसे ही खेलना चाहिए।
तो आपको लग रहा है जैसे ओडीआई वर्ल्ड कप में उन्होंने एक ये बनाया हुआ था कि पावर प्ले में आएंगे, हिट करेंगे एंड एक सेट करेंगे, and that is the way he should.
हम्म वैसे ही he should. मैं मुझे ऐसा लगता है कि वैसे ही वो करेंगे और वैसा करना भी चाहिए।
SunilNarine की अगर हम बात करें तो वो जो है काफी घातक खिलाड़ी हो सकते हैं रोहित के सामने, तो आउट भी किया उन्होंने, वो अलग बात है कि पर आप इस मैचअप को कैसे देख रहे
हम्म, जी। इंटरेस्टिंग मैचअप और और ऐसा मैचअप जहाँ पे पलड़ा भारी है uh, सुनील का, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि शायद सुनील अगर पहले एक दो ओवर में शायद ना दिखे सुनील, लेकिन अगर रोहित टिक जाते हैं पहले दो तीन ओवर और खेल रहे होते हैं तो मेरे ख्याल से पावर प्ले में सुनील का एक ओवर देख सकते हैं हम।
हैं?
और ज़रूर इस मैचअप के बारे में सुनील को तो पता ही होगा, रोहित को भी होगा और कप्तान को भी, श्रेयस को भी होगा ये। सो वो मैं देखता हूँ कि अगर वो तीन चार ओवर पहले रोहित हैं तो एक ओवर पावर प्ले में सुनील को दे सकते हैं। और सुनील जिस तरीके से गेंदबाजी कर रहे हैं, और अगर आप ईडन की बात करें, ईडन में वैसे ही उनका रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन ईडन में भी बहुत खास रहा है उनका रिकॉर्ड पिछले आठ दस साल से।
हम्म।
So yeah I mean it's it's an interesting matchup.
और एक और इंटरेस्टिंग बात है, SunilNarine जो है उनतालीस रन बनाकर और एक विकेट लेकर एक इतिहास रचने वाले। अगर ऐसा हो पाता है इस मुकाबले में तो पहले खिलाड़ी बनेंगे जिन्होंने आईपीएल में 500 रन भी बनाए और 15 विकेट भी लिए एक ही सीजन में। तो ये रिकॉर्ड अगर बनता है यहाँ पर तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
हम्म। देखिए, ये कमाल का साल रहा है सुनील का, चाहे वो बॉल के साथ हो चाहे बैट के साथ हो।
हम्म, हम्म,
अ, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि गौतम का, एज इन गौतम गंभीर का उस खेमे में रहना बहुत ज़रूरी था सुनील के लिए और वो फ़ायदेमंद साबित हुआ है।
हम्म,
क्योंकि अगर हम पिछली बार देखें कि सुनील नारायण कब रेगुलरली ओपन कर रहे थे, पीछे ओपन किया उन्होंने, एक आधा मैच इधर उधर ओपन किया है, रेगुलरली जब ओपन कर रहे थे कब कर रहे थे, जब गौतम कप्तान था।
हम्म, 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 हम्म,
तो मेरे ख्याल से वो बिलीफ, देखिए प्लेयर तो सभी अच्छे होते हैं अगर आप इस लेवल पे खेल रहे हैं, लेकिन कभी कभार ना वो थोड़ा सा बैकिंग चाहिए होता है कप्तान का, कोच का, यू नो मेंटोर्स का, और मेरे ख्याल से वो उनको इस साल मिला है गौतम से।
हम्म, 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 हम्म,
तभी ये अलग सुनील नारायण दिखे हैं जो हम पिछले एक दो साल से देख रहे थे, खास करके उनका जो बैटिंग साइड है, सुनील नारायण द बैटर, मेरे ख्याल से वो विश्वास दिखाया है शुरू से अंत तक, और उसका फ़ायदा वो सुनील को तो हुआ ही है, लेकिन केकेआर को उससे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म। इसी पर मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगी कि फ्रेंचाइज का कितना बड़ा योगदान होता है जब भी हम किसी खिलाड़ी के फॉर्म, जैसे वो फॉर्म में नहीं है तो उसको ट्रेन करना, या फिर कोई नया खिलाड़ी है उसको ट्रेन करना, और ये अभी की जितनी भी टीम्स है उसमें सबसे अच्छी टीम्स आपको फ्रेंचाइजी वाइज कौन सी लगती हैं?
हम्म हम्म या
स्पेशली अगर हम आंड्रे रसल की बात करें, उनको तो न्यूयॉर्क भेजा था केकेआर ने।
देखिए, केकेआर को दाद देनी पड़ेगी उन उस मैनेजमेंट को।
हम्म,
सिर्फ सुनील की बात नहीं कर रहा, आप रिंकू की बात करें, नीतीश की बात करें, Obviously Andre Russell, SunilNarine तो हैं ही, लेकिन उसके बावजूद उन उनके अलावा रादर जैसे रिंकू तो अभी हम जानते हैं कि रिंकू सिंह पिछले एक दो साल से हुए हैं, लेकिन उसके पहले भी रिंकू को बैक करना, रिंकू को साथ में रखना, वो विश्वास दिखाना कि नहीं हम हमको पता है आप क्या कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
मेरे ख्याल से केकेआर को दाद देनी पड़ेगी मैनेजमेंट को, बहुत बहुत बड़ा हाथ रहता है। उसके एग्जाम्पल इस साल आपके पास काफ़ी सारे होंगे कि आप उठा के अगर आप सिर्फ प्लेइंग इलेवन या स्क्वाड उठा के देख ले तो ऐसे बहुत सारे टीमें होंगे जो जिनको सिर्फ ऑन पेपर आप देखेंगे कहेंगे क्या लाजवाब टीम है, ये तो टॉप फोर वाली टीम है, लेकिन फ़िलहाल नहीं है, आसपास भी नहीं है टॉप फोर के।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो प्लेयर ऑब्वियसली आर इम्पोर्टेंट, लेकिन वो एनवायरनमेंट भी इम्पोर्टेंट हो जाता है।
हम्म।
और आईपीएल में खास करके इसलिए क्योंकि आपको वक्त नहीं मिलता जेल करने का। आप हफ्ते भर पहले आते हैं टूर्नामेंट का, फिर जैसे ही टूर्नामेंट शुरू हो जाता है फिर आप बिजी हो जाते हैं, या तो आप खेल रहे हैं या तो ट्रैवल कर रहे हैं, तो फिर उतना वक्त नहीं मिलता जेल करने का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो टीमें जो जल्दी जेल कर जाती हैं उसका फ़ायदा फ्रेंचाइज को होता है और प्लेयर को भी होता है कि वो खुल के फिर अपना हंड्रेड परसेंट दे पाते हैं।
हम्म। और दीप, एक खिलाड़ी है जो हमेशा अपना हंड्रेड परसेंट देता है, जो ऑन फील्ड भी वैसा ही है जैसा कि वो ऑन पेपर है, वो है JaspritBumrah. उनके बारे में तो हम क्या ही कह सकते हैं। लेकिन ये खिलाड़ी पिछले बार जब मुकाबला हुआ था केकेआर के साथ तो पहले बस एक ओवर उनको पावर प्ले में खिलाया था, उसके बाद उन्हें डेथ ओवर्स के लिए संभाल के रखा था ताकि आंद्रे रसल के खिलाफ खिला सके।
हम्म।
तो आपको लगता है यही सेम पैटर्न यूज होने वाला है इस बार भी?
जो पिछली बार हुआ था वो आते ही पहले यॉर्कर डाला सुनील नारायण को, पहला बॉल वाज अ यॉर्कर, अभी भी मुझे याद है। अब मुश्किल ये हो गया कि वो आंद्रे रसल के लिए तो बचा के रखा था, लेकिन बाकी काम तो उसके पहले हो गया था, है ना।
हम्म,
तो वो थोड़ा सा ध्यान से, अब मुश्किल की बात यह है ना कि Bumrah is once in a generation player, वो बहुत बहुत खास प्लेयर हैं, लेकिन डाल चार ही ओवर सकते हैं, तो वो मुश्किल हो जाता है कप्तान के लिए कि भैया वो चार ओवर किस तरीके से इस्तेमाल करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं आइडियली चाहूँगा कि जब भी विकेट की ज़रूरत हो किसी एक प्लेयर के लिए, क्योंकि वो इतने बड़े गेंदबाज हैं कि उनको फ़र्क नहीं पड़ता सामने कौन सा प्लेयर है, जब भी ज़रूरत पड़े कि यहाँ मुझे अभी विकेट चाहिए आप लेके आए, चाहे वो आंद्रे रसल हो, चाहे वो सुनील नारायण हो, चाहे फिल सॉल्ट हो, चाहे वेंकटेश अय्यर हो, कोई भी हो।
हम्म। हम्म।
तो मेरे ख्याल से वो पिछली बार जैसे आपने कहा, बिल्कुल सही कहा कि उनका इस्तेमाल एक बहुत स्पेसिफिक तरीके से हुआ था मैचअप को देख के, तो आप समझ भी सकते हैं क्यों, लेकिन अब आंद्रे रसल आते आते काम अगर ख़त्म हो जाए तो फिर फ़ायदा क्या।
हम्म, मैचअप को देखते हुए। हम्म।
सो एग्जैक्टली, तो वो मेरे ख्याल से वो थोड़ा सा ध्यान रखना होगा।
हाँ, क्योंकि ऊपर फिल सॉल्ट भी है, नरेन भी है। हम्म। अच्छा, एक चीज़ का आप अगर ध्यान से आप, आप देख ही रहे कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि एमआई में ज़्यादातर ये हम देख रहे हैं जस, हार्दिक पांड्या जो है वो पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
क्या आपको ऐसा लग रहा है कि हार्दिक पांड्या ट्राइंग टू हार्ड कि वो पावर प्ले के बॉलर बन सके, एक, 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 एक स्पेशलिस्ट टाइप का वहां पर?
हम्म। अगर आप थोड़ा पीछे की तरफ देखें जब वो इंडिया के लिए भी खेल रहे थे हार्दिक, तो वो पावर प्ले में डालते थे, नई गेंद से भी डाला उन्होंने। तो वो फिर क्या हो जाता है ना, फिर थोड़ा सा आपके पास, आप अगर उनके सीमर्स को देखें, आप तुषारा हो गए या ऑब्वियसली बुमराह हो गए, उनको आप चाहते हैं कि उसको कैसे स्ट्रेच किया जाए उनके चार ओवर, या मधवाल हो गए, मधवाल, बुमराह, ये लोग खासकर मधवाल की बात कर रहा हूँ तो वो थोड़ा पीछे की तरफ ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो कहीं ना कहीं वहाँ पे वो सोच होगी हार्दिक की, क्योंकि हार्दिक का भी खास क्या है कि वो स्विंग अच्छी कराते हैं नई गेंद के साथ, और अगर स्विंग हो रहा हो तो वो शुरू में डाल सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक तो वो चीज़ है। दूसरा शायद दिमाग में ये भी होगा कि अभी देखिए महीने भर में वर्ल्ड कप शुरू होने वाला है, शायद हार्दिक का इस्तेमाल उस तरीके से भी हो, शायद रोहित ने उससे बात किया हो कि भाई इंडिया के लिए मैं तुझसे करवाऊंगा नए बॉल के साथ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हो सकता है वो दो तीन चीज़ों के कारण वो अभी दिख रहे हैं डालते हुए।
बिल्कुल। तो दीप, आपका प्रेडिक्शन क्या है? आप अपनी जन्मभूमि कोलकाता की तरफ है या फिर कर्मभूमि मुंबई की तरफ?
<laughs> आ, जिस तरीके से मुंबई खेल रही है तो मैं हमें देख के और जो मेरा एनालिटिकल दिमाग कह रहा है कि कोलकाता।
कोलकाता। तो पिछली बार हैदराबाद को मुंबई ने हरा दिया था, क्या इस बार वो हरा पाएगी कोलकाता को? आप भी देखिएगा, कमेंट सेक्शन में जरूर डालिएगा कि आप किसकी तरफ है, और टाइम आउट हिंदी देखते रहिए।